Hello guys, welcome back on this channel. JEE Mains first attempt finally over हो चुका है और मुझे पता है कि इस समय आपके जहन में कई सारे सवाल चल रहे होंगे and definitely there are lot of confusion in back of your mind. अब आपको समझ नहीं आ रहा होगा कि आगे की क्या स्ट्रेटेजी होनी चाहिए, अब अगला स्टेप हमारा किस तरीके का होना चाहिए। तो देखिए भाई, मैं एक बात तो आपको बहुत क्लियर बता देता हूँ, आज स्ट्रेट फॉरवर्ड बात करेंगे, है ना, कि सभी की स्ट्रेटेजी एक जैसी नहीं होगी। आपका जेईई मेंस का फर्स्ट अटेम्प्ट किस तरीके का गया है, आपके कितने मार्क्स आ रहे हैं, आपका क्या परसेंटाइल आ रहा है, that will decide कि नेक्स्ट स्ट्रेटेजी क्या रहने वाली है। मुझे इस समय पता है कि कई सारे क्रैश कोर्सेज लॉन्च हो रहे हैं, कई सारी टेस्ट सीरीज लॉन्च हो रही हैं और स्टूडेंट बहुत ज़्यादा एक्साइटेड हैं उन क्रैश कोर्सेज को ज्वाइन करने के लिए, उन टेस्ट सीरीज को ज्वाइन करने के लिए। मैं आपसे ये कहूँगा, जस्ट टेक अ पॉज, एकदम से मैदान में कूदने की जरूरत नहीं है, ठीक है। आपने मान लीजिए कोई पर्टिकुलर क्रैश कोर्स ज्वाइन तो कर लिया, लेकिन उस क्रैश कोर्स में जो चैप्टर्स पढ़ाए जा रहे हैं वो आपके ऑलरेडी पहले से स्ट्रांग है, तो there is no need of it. तो पॉइंट is that कि अब हमें क्या करना है ना, इसका सवाल का जवाब भी आपको ही पता है, लेकिन उसके लिए सबसे ज्यादा जरूरी पता है क्या है, सेल्फ एनालिसिस। आपने मेंस का फर्स्ट अटेम्प्ट दिया, आपको पेपर का लेवल समझ में आया, पैटर्न समझ में आया, क्वेश्चन किस तरीके के पूछे जाते हैं ये आपको बहुत अच्छे से बेहतर तरीके से समझ में आ गया होगा। अब यहां पर आप सबसे पहले ये देखिए कि आपकी प्रिपरेशन में जो लास्ट ईयर आपने प्रिपरेशन करी उसमें आपने कहां कमियां कर दी हैं, क्योंकि सबसे पहले ये पहचानना बहुत जरूरी है, तभी हम सेकंड अटेम्प्ट में इंप्रूव कर पाएंगे। और दूसरी चीज, एक सबसे बड़ा कंफ्यूजन जो मोस्ट ऑफ द स्टूडेंट्स के जहन में चल रहा है कि सर इस समय मैं मेंस टू पर फोकस करूं या फिर जेईई एडवांस पे फोकस करूं। और ट्वेल्थ क्लास के स्टूडेंट्स के साथ तो सबसे बड़ा चैलेंज ये है कि उनके बोर्ड एग्जाम्स अपकमिंग वीक्स में स्टार्ट होने वाले हैं। इवन बिहार बोर्ड के तो अभी बोर्ड एग्जाम्स चल भी रहे हैं। तो पॉइंट इज that कि बोर्ड एग्जाम्स के साथ मेंस और एडवांस की प्रिपरेशन को किस तरीके से मैनेज किया जाए। आज इस वीडियो को अगर आपने एंड तक देख लिया तो आपके हर सवाल का जवाब आपको मिल जाएगा। जैसा कि मैंने यहाँ पे सबसे पहला पॉइंट बोला ना, सेल्फ एनालिसिस। सेल्फ एनालिसिस का मतलब क्या है? सेल्फ एनालिसिस का मतलब यह है कि हमने लास्ट ईयर प्रिपरेशन में जो भी मिस्टेक्स की हैं एटलीस्ट वो हमें पता होनी चाहिए। तो सबसे पहले तो आप कमेंट बॉक्स में उन सभी मिस्टेक्स को लिखिए जो आपने लास्ट ईयर की थी। ये मैं इसलिए बोल रहा हूं कि जिससे आपको कम से कम याद तो रहे। जनरली क्या होता है कि हम जो मिस्टेक्स करते हैं वो एक या दो दिन में भूल जाते हैं, तो थोड़ा सा डेप्थ में जाके एनालिसिस करिए और जो भी आपने मिस्टेक्स की हैं उनको लिखिए, उससे आपको पता चलेगा कि यार अब नेक्स्ट अटेम्प्ट में ना ये मिस्टेक्स मुझे नहीं करनी है। Then पॉइंट इज that कि अगर आपका फर्स्ट अटेम्प्ट में 140 या 150 प्लस आ रहा है ना, अगर इतना मार्क्स आपका आ रहा है तो डेफिनेटली आपको इस समय जेईई मेंस सेकंड अटेम्प्ट और जेईई एडवांस की प्रिपरेशन को पैरेलली करना चाहिए।
ठीक है, अगर आपका 200 प्लस आ रहा है या 180 प्लस आ रहा है तो आप फुली फोकस कर सकते हैं एडवांस पर। लेकिन अगर आप 140 150 के बीच में हैं, स्ट्रगल कर रहे हैं यहाँ पर, तो इस समय आपको मेंस और प्लस एडवांस दोनों की पैरेलली अपनी प्रिपरेशन को स्टार्ट करना होगा। ठीक है, अब देखो पॉइंट क्या है, आप पेपर दे करके आ गए, पेपर का लेवल आप लोगों ने देखा। स्पेशली अगर मैं फिजिक्स और केमिस्ट्री की बात करूं तो मुझे एक बात बहुत अच्छे से समझ में आई कि during the offline classes, even online sessions के दौरान हमने कई बार बोला कि आप लोग अपने सिलेबस को कंप्लीट करिए। कई सारे स्टूडेंट्स क्या होते हैं कि लास्ट मोमेंट पर सिर्फ वन शॉट देख करके चले गए। एक बात बताइएगा कि अगर सिर्फ आप वन शॉट देख करके चले जाएंगे तो क्या आपको लगता है कि आप उस एग्जाम को फोड़ करके आ जाएंगे? एक वो स्टूडेंट है जो पूरे साल मेहनत किया है, जिसने मॉड्यूल के एक एक क्वेश्चन को बनाया है, जिसने एक एक पीवाईक्यू को बहुत अच्छे से सॉल्व किया हुआ है, और आप लास्ट मोमेंट पे उसी चैप्टर का एक 9 या 10 घंटे का वन शॉट देख करके चले गए और आप ये सोच रहे हैं कि उस स्टूडेंट के साथ कंपीट करके आप जीत जाएंगे। मुझे सवाल का जवाब दीजिए। ये वन शॉट का क्रेज बहुत ज्यादा है। वन शॉट जो है ना, it is like a supplement. ये उन स्टूडेंट्स के लिए है जिन्होंने ऑलमोस्ट पूरा सिलेबस कंप्लीट कर रखा है और वो लास्ट मोमेंट पे बहुत कम इंटरवल में रिवीजन करना चाहते हैं। One shot is not a final solution. अगर आप ये सोच रहे हैं कि जो चैप्टर्स मैंने अभी तक नहीं पढ़े हैं उनके वन शॉट वीडियोस देख करके मेरा कल्याण हो जाएगा, तो भाई आप ये समझिए कि कंपटीशन बहुत टफ है। एक सिंपल सी स्टोरी सुनाता हूं। एक बात बताएगा कि यहां पर एक मैराथन है और सपोज हमने बोला कि जो मैराथन है ना वो आपकी 100 किलोमीटर की है और इस 100 किलोमीटर की मैराथन के लिए आपको लगातार 8 टू 10 मंथ तक रेगुलर एफर्ट्स करके प्रिपेयर किया गया। वहीं पर एक ऐसा स्टूडेंट है जिसे बताया गया कि ये जो मैराथन है ये सिर्फ 50 किलोमीटर्स की है और लास्ट डे हमें ये अनाउंसमेंट हुआ कि जो मैराथन है वो तो एक्चुअली में 45 किलोमीटर्स की है। तो मुझे बताइए कौन विनर होगा? विनर तो ये भी है और ये भी है, लेकिन किसकी रैंक बेहतर आएगी? उसकी बेहतर आएगी जो 100 किलोमीटर के लिए अपने आप को प्रिपेयर कर रखा है। तो पहले तो आप ये डिसाइड करिए कि आपकी लाइफ का टारगेट क्या है। If you are targeting above 98 और 99 परसेंटाइल ना, तो आपको अपनी नॉलेज को ना अपग्रेड करना ही पड़ेगा। अगर आप ये सोच रहे हैं कि डायरेक्ट बहुत फॉर्मूला बेस्ड क्वेश्चंस आ रहे हैं तो लास्ट में मैं फॉर्मूले पढ़ करके चले जाऊंगा, जैसे कि कई सारे स्टूडेंट्स ये कह रहे थे कि यार बहुत ही क्वेश्चन पेपर आसान है, आसान है तो क्या आपके अबव 80 मार्क्स आ रहे हैं फिजिक्स में? Just ask this question to yourself. Paper में बहुत सारे क्वेश्चन फॉर्मूला बेस्ड आए हैं। आउट ऑफ द 25 क्वेश्चन मैं कहता हूं कि 20 क्वेश्चन डायरेक्ट आपके फॉर्मूला बेस्ड हैं। क्या आपने वो 20 सही किए हैं? नहीं किए ना। बोलना आसान है और स्कोर करना ना उतना ही डिफिकल्ट है। तो सबसे पहले मेरी स्टूडेंट से ये रिक्वेस्ट है कि अगर आपके फिजिक्स और केमिस्ट्री में ऐसे कोई भी चैप्टर्स हैं जो आपने प्रिपेयर नहीं किए हैं तो उनको up to the mains level आप अच्छे से प्रिपेयर करिए, अपने सिलेबस को कंप्लीट करिए।
नेक्स्ट आते हैं सब्जेक्ट वाइज, यहां लिखा हुआ है ना, देखो यार एक बात तो समझ लो, अब कई सारे स्टूडेंट्स ये बोल रहे थे कि यार मैथ्स टफ है, हाँ मानता हूं टफ है, लेकिन फिर भी मुझे एक बात समझ में आ रही थी कि जब मेरी पीजे सर और ओम सर के साथ डिस्कशन हुआ इसके रिगार्डिंग कि मैथ्स के पेपर में आउट ऑफ द 25 क्वेश्चन ना 10 टू 11 क्वेश्चंस आर मोस्ट डुएबल क्वेश्चंस। अगर आपने अपने सिलेबस को अच्छे से कंप्लीट किया है और मैथ्स में आप कम से कम 75 मिनट अगर इन्वेस्ट करते हैं तो आप 10 से 12 क्वेश्चन सही कर सकते हैं। तो अब आप कहेंगे कि सर 10 से 12 ही तो सही हुए हैं, लेकिन मैं आपको बता दूं कि वो 10 से 12 क्वेश्चन सही करने पर आपका जो परसेंटाइल है वो बहुत बेहतर बन जाएगा। इतना इवन फिजिक्स और केमिस्ट्री में अगर आपने 17 या 18 भी किए होंगे ना तो भी उतना अच्छा परसेंटाइल नहीं बनेगा। देखो पॉइंट ये है कि अगर आपका टारगेट एक अच्छे परसेंटाइल की तरफ है ना तो आपको तीनों सब्जेक्ट को साथ लेकर के चलना पड़ेगा। और अगर आपको मैथ्स को 75 मिनट में बाइंड अप करना है या मोर देन 75 मिनट इन्वेस्ट करना है तो वो आप तभी कर सकते हैं जब आप फिजिक्स और केमिस्ट्री को जल्दी से जल्दी बाइंड अप करें। मतलब मैक्सिमम टू मैक्सिमम आप ये मानिए कि केमिस्ट्री में आप 40 मिनट्स दें और फिजिक्स में आप 50 मिनट्स दें, तो 40 प्लस ये हो गया आपका कितना 90 मिनट्स। तो इसके बाद बचा हुआ 90 मिनट आप फिर मैथ्स में इन्वेस्ट कर सकते हैं। तो पॉइंट ये है कि यहां पर आपको टाइम मैनेजमेंट, स्पीड और एक्यूरेसी, इन सारी चीजों पे वर्क करना होगा और तीनों सब्जेक्ट को कवर करना होगा। और फिजिक्स और केमिस्ट्री में तो ये कमिटमेंट कर लीजिए कि मुझे एक भी चैप्टर नहीं छोड़ना, हर चैप्टर को बहुत प्रॉपर तरीके से कवर करना है। और पॉइंट ये है कि यार एक बात बताओ, ऐसा तो कोई भी नहीं है ना आप में से जिसका बिल्कुल भी सिलेबस स्टार्ट नहीं हुआ है। Why are you going to join the crash courses? Crash course में काइनेमेटिक्स पढ़ाया जाएगा, क्रैश कोर्स में आपको थर्मल फिजिक्स पढ़ाया जाएगा, हो सकता है कि ये चैप्टर आपके ऑलरेडी प्रिपेयर्ड हो। पॉइंट इज दैट कि हमारे अंदर कमियां हैं, लेकिन ऐसा नहीं है कि हम जीरो से स्टार्ट करने वाले हैं। हो सकता है कि 20 या 30% कंटेंट ऐसा हो जो आपका अभी तक अच्छे से कवर नहीं है या जिसमें आप कॉन्फिडेंट फील नहीं कर रहे, तो please try to cover it. अपनी स्पीड को इंक्रीज करिए, एक्यूरेसी को इंक्रीज करिए, सिर्फ फॉर्मूले याद मत करिए, हर दिन क्वेश्चंस की प्रैक्टिस करिए, ये ज्यादा इंपॉर्टेंट है। नेक्स्ट इज, जैसा कि मैंने बताया, क्वेश्चन प्रैक्टिस। जब तक आप क्वेश्चंस की प्रैक्टिस नहीं करेंगे ना, आपका कॉन्फिडेंस बिल्डअप नहीं होगा। तो पहले तो आप ये चेक पॉइंट बनाइए, क्या आपने 2019 से लेकर के 2023 तक के सारे पीवाईक्यू लगा रखे हैं? क्या आपने एनसीईआरटी फॉर केमिस्ट्री और फिजिक्स के कुछ इंपॉर्टेंट टॉपिक्स के लिए एनसीईआरटी को फॉलो किया या फिर नहीं किया? आपके जो भी मॉड्यूल्स हैं, आप जिस भी इंस्टीट्यूट में पढ़ते हैं, आपने जो भी मॉड्यूल है, क्या उसकी जो बेसिक फंडामेंटल एक्सरसाइजेज हैं उनको सॉल्व किया, या आपके क्लास नोट्स का एक एक क्वेश्चन आपके टिप्स पर है या नहीं है?
यार मैं एक बात जानता हूं कि जिन लोगों ने क्लास नोट्स और अपने मॉड्यूल का एक एक क्वेश्चन बहुत तमीज से लगाया ना, वो वो स्टूडेंट्स हैं जो फिजिक्स और केमिस्ट्री में ना मोर देन 20-20 क्वेश्चंस अटेम्प्ट करके आए। तो एकदम से यहां भागने की जरूरत नहीं है, just take a pause, relax करिए, मंथन करिए बैठ करके कि मैंने गलतियां कहां करी हैं। पेपर का लेवल देखिए आप, पूरे सेशन के दौरान हमेशा आप लोगों को बोला गया कि आप सिलेबस कंप्लीट करिए, डायरेक्ट फॉर्मूलों को मगअप मत करिए, क्वेश्चंस की प्रैक्टिस करिए, लेकिन नहीं, मानना ही नहीं है। अब आपको अपनी गलती रियलाइज हो रही है या नहीं हो रही है? पेपर का लेवल देख लिया ना आपने। मैं एक दावे के साथ ये बोल सकता हूं, जिसने पूरा सिलेबस अच्छे से कंप्लीट किया है ना, डायरेक्ट क्वेश्चन आपके जो है ना वो क्लास नोट से आए हैं, बेसिक एक्सरसाइजेस से आए हैं। तो you need to work on it. अब नहीं जाओगे तो कब जाओगे यार? और एकदम से भागना शुरू मत करो, देखो कि गलतियां कहां हुई हैं और उन चैप्टर्स को बाइंड अप करो, क्वेश्चंस की प्रैक्टिस करो, और ये मान करके चलो कि हर दिन आपको कम से कम ये कमिटमेंट बना लो कि मोर देन 70 टू 80 क्वेश्चंस की आपको प्रैक्टिस करनी है। और जो स्टूडेंट्स इस समय एडवांस पर फोकस करना चाहते हैं उन्हें यहां पर कुछ नई चीजें पढ़ने की खास जरूरत नहीं है। हाँ, वो सिलेबस जो आपका मेंस में रिड्यूस हुआ था लेकिन एडवांस का पार्ट है, अगर वो आपका नहीं हुआ है तो आप कोशिश करें कि नेक्स्ट 20 डेज में आप उस सिलेबस को बाइंड अप करें और आप मल्टीपल चॉइस क्वेश्चंस और अच्छे लेवल के question like comprehension based questions को सॉल्व करना स्टार्ट कर दीजिए। एडवांस की प्रिपरेशन के लिए एक्सक्लूसिवली आपको कुछ अलग से नहीं करना है, आपको सिर्फ क्वेश्चन की प्रैक्टिस का जो लेवल है उसे इंक्रीज करना है। और अगर आप मेंस में बहुत अच्छा कर चुके हैं तो मेरा ये मानना है तो तय है कि आप डेफिनेटली आपको कॉन्सेप्चुअल क्लैरिटी है, बस क्वेश्चंस को सॉल्व कर करके हमें क्या करना है, अपने कॉन्सेप्ट्स को और ज्यादा बिल्डअप करना है। क्लियर है भाई? तो पहले आप ये देखिए कि कहां स्टैंड कर रहे हैं, आपके कितने मार्क्स आ रहे हैं, आपके 50 मार्क्स आ रहे हैं, 70 आ रहे हैं, 80 आ रहे हैं, 100 आ रहे हैं, कितने आ रहे हैं देखो, और फिर ये चेक करो कि मुझे इस समय किस डायरेक्शन में वर्क करना है। भागने की जरूरत नहीं है, आंख बंद करके भागना शुरू कर दिया, यही किया है पिछले साल तुम लोगों ने, क्योंकि तुम लोग सारी चीजें अपने हिसाब से करते हो, जो भी आपको गाइडेंस दी जाती है उसको स्ट्रिक्टली फॉलो नहीं करते हो। 10 पॉइंट बताए जाते हैं तो 2 या 3 फॉलो करते हो, उसके बाद रैंडम हो जाते हो। रैंडम एफर्ट से टॉप रैंक्स नहीं आती, रैंडम एफर्ट से एक अच्छा परसेंटाइल नहीं बन सकता। You should be sincere. अब नहीं तो फिर कब? Thank you so much.